हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं शिवांग भारद्वाज। एक बार फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों वीडियो है ये पार्ट 22, पीछे के 21 पार्ट मैं आपको दिखा चुका हूं। 1000 क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज है आपके लिए, बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। आप वीडियोस पर व्यूज़ देते रहिए, हम पीडीएफ बहुत ही जल्दी आपके लिए देंगे। जो पीडीएफ के लिए कह रहे हैं उनको बहुत ही जल्द हमारे telegram channel पर पीडीएफ मिलने वाली है। कुछ पीडीएफ्स आ भी चुकी हैं, उनके लिए आप मेरे telegram चैनल पर जुड़कर पीडीएफ देख भी सकते हैं। इसमें मैं आपको 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकते हैं। तो कोई भी पार्ट स्किप मत करिए, पूरी वीडियो जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करता हूँ 521 नंबर से। कूड़ की दीवार के विरुद्ध हल तल को सहारा देती है। तो कूड़ की दीवार के विरुद्ध जो हल तल को सहारा देती है वो क्या है? गनैल है। 522 नंबर क्वेश्चन है, पंजाब हल का हत्था बना होता है। तो पंजाब हल का हत्था किस चीज का बनाता है? ये मृद इस्पात का बना हुआ होता है। 523 नंबर क्वेश्चन है, डिवलर में खूंटियों की संख्या क्या होती है? डिवलर छेद करके बीज डालने की एक युक्ति होती है जिसमें खूंटियों की संख्या क्या होती है? 27 खूंटियां होती हैं। 524 नंबर है, एक इम्पेलर से कितनी ऊंचाई तक पानी उठा सकते हैं? तो एक इम्पेलर से जो है 5 से 8 मीटर की ऊंचाई तक पानी उठा सकते हैं। ये क्वेश्चन इस वीडियो में रिपीट हो गया, पीछे की 3-4 वीडियो पहले लगभग मैं ये क्वेश्चन आपको एक बार पहले भी बता चुका हूँ। 525 नंबर क्वेश्चन है, एक बॉयलर को कहा जाता है। तो बॉयलर को क्या कहा जाता है? बॉयलर को बाष्प पैदा करने का यंत्र कहा जाता है। 526 नंबर क्वेश्चन है, एसआई सिस्टम में ताप की इकाई होती है। तो एसआई सिस्टम में ताप की क्या इकाई होती है? केल्विन। केल्विन को एसआई सिस्टम में ताप की इकाई कहा जाता है। 527 नंबर है, एक इंजन में तेल का प्रयोग होता है। तो इंजन में तेल का प्रयोग क्यों होता है? स्नेहन एवं कूलिंग दोनों में ही तेल का प्रयोग किया जाता है। आगे 528 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, कोई भी पार्ट स्किप ना कीजिएगा। 528 नंबर है, विकेंद्रीय पंप में पानी उठाया जाता है। तो विकेंद्रीय पंप में जो पानी उठाया जाता है वो इम्पेलर द्वारा उठाया जाता है। 529 नंबर क्वेश्चन है, पेट्रोल इंजन में संपीड़न तापक्रम क्या होता है? तो पेट्रोल इंजन का जो संपीड़न तापक्रम है, पेट्रोल इंजन का जो संपीड़न तापक्रम यहाँ पे थोड़ा गलत लिख गया है, ये आपका 250 डिग्री सेंटीग्रेड से 260 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है, जबकि डीजल इंजन का आपका जो होता है वो आपका 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। आगे क्वेश्चन नंबर 530 है, रिजर में किस तरह का फार होता है? तो रिजर में जो फार होता है वो बी आकार का होता है। 531 नंबर क्वेश्चन है, विकेंद्री पंप का अधिकतम चूसण लिफ्ट क्या होता है? तो जो विकेंद्री पंप है उसका अधिकतम चूसण लिफ्ट 6.5 मीटर होता है। 532 नंबर है, यदि प्रतिस्थापन अनुपात कीमत अनुपात से कम होगा तो लागत। यदि किसी मशीन की या किसी इक्विपमेंट की या किसी उस की प्रतिस्थापन अनुपात जो होता है कीमत अनुपात से कम होगा तो उसकी लागत वही रहेगी। 533 नंबर है, ऑपरेशन फ्लड सेकंड या ऑपरेशन फ्लड द्वितीय किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो ये 1978 में प्रारंभ किया गया। आगे 534 नंबर क्वेश्चन है, गेट वाल्व लगा होता है। तो गेट वाल्व जो लगा होता है वो निकास पाइप में लगा होता है। 535 नंबर है, इंजन का सिलेंडर ब्लॉक किस धातु का बना होता है? तो इंजन का जो सिलेंडर ब्लॉक होता है वो ढलवा लोहे का बना होता है। 536 नंबर है, एक प्लवनीय पंप से पानी कितनी आरपीएम से उठाया जाता है? जो प्लवनीय पंप हमारा होता है उससे जो पानी उठाने की आरपीएम होती है 1400 आरपीएम पर उठा सकते हैं। 537 नंबर है, इटावा अग्रगामी परियोजना संचालनकर्ता। तो इसके संचालनकर्ता जो थे, इटावा अग्र अग्रगामी परियोजना के संचालनकर्ता जो थे वो मिस्टर एल्बर्ट मेयर थे। 538 नंबर क्वेश्चन है, प्याज में पीला रंग किसके कारण होता है? तो प्याज में जो पीला रंग होता है वो क्योरेसेटिन के कारण होता है। 539 नंबर है, म्यूरेट ऑफ पोटास का अच्छा प्रभाव पड़ता है। तो म्यूरेट ऑफ पोटास का जो अच्छा प्रभाव पड़ता है वो उदासीन भूमि में पड़ता है। 540 नंबर क्वेश्चन है, मृदा वायु में ऑक्सीजन पाई जाती है। तो मृदा वायु में जो ऑक्सीजन पाई जाती है वो बीस दशमलव three zero, twenty point three zero percent मृदा वायु में ऑक्सीजन पाई जाती है। तो दोस्तों ये 540 तक के क्वेश्चन हुए इस वीडियो में। आगे की वीडियो में और बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चंस मैं लेकर आऊँगा जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही अच्छे साबित हो सकते हैं। वीडियो को देखते रहिए, व्यूज अच्छे दीजिएगा। बहुत ही कम वीडियो अभी आनी बाकी है जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत अच्छी साबित हो सकती हैं। पीडीएफ भी आपको telegram group में जल्द ही मिल जाएगी। वीडियो आपके कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलें। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।